और मोटे तौर पर वाल्मीकि वर्सेस चमार हो गया है। इस डिवाइड से काफ़ी नुकसान हो सकता है, काफ़ी समाज में बंटवारा हो सकता है। कैसे देख रहे हैं इस डिवाइड को?
ये दुर्भाग्यपूर्ण है और ये बंदर बाट है।
आंदोलन की बात हो रही है कि भारत बंद करेंगे 2 अप्रैल 2018 का जो SC-ST एक्ट के खिलाफ जो आंदोलन हुआ था, उससे भी बड़ा आंदोलन हम लोग करने वाले हैं। लेकिन मैं सोशल मीडिया पर लगातार देख रहा हूँ कि बहुत सारे जो संगठन है, वाल्मीकि संगठन हैं, वो कह रहे हैं कि हम तो नहीं करेंगे बंद, हम तो इसके खिलाफ हैं। तो ये बंद के दौरान ऐसा तो नहीं है कि एक दूसरे के सामने आ जाएं, एक दूसरे से उलझ जाएं, ऐसी ऐसी स्थिति बन जाए?
नहीं, वो मुझे नहीं लगता कि चूँकि वो सहयोग न दे, ये तो बात हो सकती है।
हम्म। अब हम धीरे धीरे थोड़ा सा बढ़ रहे थे, पढ़ लिख कर आगे आ रहे थे, तो अब हम सवाल पूछ रहे थे कि आप अपनी आबादी से इतना ज़्यादा क्यों हैं, आप हिस्सेदारी सबको दो। अब हमें सवाल वहाँ पूछना चाहिए था, लेकिन अब सवाल उनसे ना पूछ के हम आपस में लड़ रहे हैं कि आप खा गए, चमार खा गए, मीणा खा गए, यादव खा गए।
जिन लोगों के समझ में आ गया, पढ़े, कॉलेज गए, मेहनत की, सिपाही बने, दरोगा बने, डीएसपी बने, एसपी बने, आईपीएस हुए।
हम्म। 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 हम्म।
किसी हलवाए आदमी को तो कोई गवर्नमेंट एसपी नहीं बना सकती।
हम्म। हम्म। मान लिया अगर हम वाल्मीकि कम्युनिटी का जिक्र करें, वो अपना पेशा नहीं छोड़ पाए, तो पेशा छोड़ने की कुछ मजबूरियां भी होती हैं ना। अगर मैं वो काम करना छोड़ दूं तो मेरा पेट कैसे भरेगा, मेरे बच्चों का पालन पोषण कैसा होगा, मेरी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, तो मजबूरी भी तो है ना। एक एक वर्ग को मजबूर भी बना के रखा गया ना कि आप वही पेशा करते रहें, उससे आगे आप सोच ही ना पाएँ, आपको इतना ही पैसा दें कि आपका बस खाना खर्चा चलता रहे और आप एक उसमें रहें, इससे ज़्यादा आप सोच ही ना पाएँ।
कोशिश की गई उस समय पढ़ाने की भी, कई लड़के हमारे साथ भी पढ़े, लेकिन उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनके फादर या मदर सब जो जो छोटी नौकरी जो मिल गई, छोटा लालच, उस सफाई की जो नौकरी सरकारी मिल गई उसी में रह गए और उसी को उन्होंने अडॉप्ट कर लिया।
हम्म। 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 हम्म।
मेरे भीम आर्मी में वहाँ पर कम से कम पंद्रह बीस लड़के हैं भीम आर्मी के, वो वाल्मीकि लड़के हैं और बड़ा वेल टू do हैं।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन मैं कहता हूँ भैया आप पढ़ने को भेज दो किसी को, अभी पढ़ने को नहीं भेज पाए वो।
हम्म। हम्म। बंद के दौरान ऐसा तो नहीं है कि एक दूसरे के सामने आ जाएं, एक दूसरे से उलझ जाएं, ऐसी ऐसी स्थिति बन जाए?
नहीं, वो मुझे नहीं लगता कि चूँकि वो सहयोग न दे, ये तो बात हो सकती है, लेकिन उलझने वाली बात तो चूँकि नहीं पॉसिबिलिटी, उलझना तो नहीं चाहिए।
हम्म। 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 ऐसा नहीं होना चाहिए।
अपना अपना वो भी आंदोलन कर सकते हैं, आंदोलन अपना ये भी कर सकते हैं।
हम्म। क्रीमी लेयर का भी जिक्र हुआ है कि क्रीमी लेयर लागू होनी चाहिए।
जी।
हालांकि अभी लागू करने का फैसला नहीं हुआ है, लेकिन सुझाव दिया गया है कि क्रीमी लेयर लागू होनी चाहिए, राज्य तय करें और इन कुछ जातियों को बाहर कर दें। इसको कैसे देख रहे हैं?
प्रिंसिपली इसको बाहर कर देंगे तो फिर आप दूसरे तरफ ये तैयारी कर रहे हैं कि वो जगह खाली रखेंगे और उसे आप उससे उसे हाँ उससे उसे आप सवर्ण से भरेंगे और अपना लाभ उठाएंगे।
हाँ। और आगे आने वाले समय में आप तो बाहर निकाल देंगे, हम्म, उसका खतरा बढ़ जाएगा, हाँ। जय भीम साथियों, बहुत बहुत स्वागत है हमारी इस खास पेशकश में। इस वक्त देश में हलचल मची हुई है, SC-ST के आरक्षण में बंटवारे को लेकर ज़बरदस्त बवाल मचा हुआ है और पिछले कई दिन से हम लगातार इस मसले पर आपके सामने वीडियो लेकर आ रहे हैं, अलग-अलग लोगों की राय लेकर आ रहे हैं, पक्ष में भी विपक्ष में भी, ताकि इस मसले को समझने में आसानी हो सके और आप अपनी राय बना सके, इसलिए हम लगातार कोशिश कर रहे हैं। जो SC-ST के आरक्षण में बंटवारे का सुप्रीम कोर्ट ने फैसला एक अगस्त को दिया था, उसके बाद से समाज बटा हुआ नजर आ रहा है। कई जातियां इस फैसले का स्वागत कर रही हैं तो कई जातियां इसका विरोध कर रही हैं। कुछ जातियों का कहना है कि हमारा हक खा गए थे, अब हमें हमारा हक मिलेगा। और मोटे तौर पर अगर इस पूरी डिबेट को समझें तो ये चमार या जाटव वर्सेस वाल्मीकि या भंगी, इस तरह की डिबेट बन गई है कि चमार वर्सेस वाल्मीकि हो गया है और वाल्मीकि जाति के बहुत सारे लोग इसका समर्थन कर रहे हैं, जबकि चमार जाति के बहुत सारे जो लोग हैं वो कह रहे हैं कि ये समाज को तोड़ने वाला है, क्रीमी लेयर और बंटवारे जैसा जो फैसला है वो समाज को आने वाले दिनों में तोड़ देगा, जिससे एकता खत्म हो जाएगी। तो ये जो डिबेट बन गई है, इसको और ज़्यादा समझने के लिए, इस पर राय और शुमारी करने के लिए हमारे साथ आज कल्याण सिंह जी हैं, जो कि यूपी पुलिस से डीसीपी के पद से रिटायर हुए हैं। पुलिस में लंबा चौड़ा करियर रहा, उसके बाद अभी एडवोकेसी में हैं, एडवोकेट भी प्रैक्टिस करते हैं गाजियाबाद कोर्ट में और इस पूरे मसले पर अपनी नज़र बनाए हुए हैं। तो आज हम इनसे बात करते हैं। कल्याण सिंह जी, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। जो ये डिबेट बन गई है, आप भी सोशल मीडिया पर देख रहे होंगे, एक तरीके का डिवाइड चल रहा है, मतलब एक ग्रुप जो है वो समर्थन कर रहा है, एक जो है इसकी खिलाफत कर रहा है और मोटे तौर पर वाल्मीकि वर्सेस चमार हो गया है। इस डिवाइड से काफ़ी नुकसान हो सकता है, काफ़ी समाज में बंटवारा हो सकता है। कैसे देख रहे हैं इस डिवाइड को?
ये दुर्भाग्यपूर्ण है और ये बंदर बांट है, वो एक बहुत छोटी सी कहानी है बंदर बांट, उसको करने की कोशिश की है।
हम्म। हम्म।
सुप्रीम कोर्ट को सबसे पहले, चूँकि वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का रक्षक है और आरक्षण एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, तो सबसे पहले ये पूरा क्यों नहीं हुआ ये देखा जाना चाहिए था।
हम्म। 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 हम्म।
अगर ये बहस शुरू हुई तो इसको पहले हंड्रेड परसेंट सेचुरेशन पर पहुंचना चाहिए था।
हम्म। ओके।
हर आ, सुप्रीम कोर्ट से लेके नीचे के कोर्ट तक, आ, सेना के जनरल से लेके सिपाही तक, हर जगह पार्टिसिपेशन होना चाहिए था।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
वो तो हुआ नहीं।
हम्म।
जहाँ जहाँ आरक्षण लागू हुआ उन विभागों में पूरा क्यों नहीं हुआ?
हम्म।
कुलपतियों में नहीं हुआ, टीचर्स में नहीं हुआ, प्रोफेसर्स में नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ, इस पर विचार नहीं किया गया।
जी। हम्म।
आपके आरक्षण के पौधे की सत्तर साल में इतनी फसल नहीं आई कि आप पूर्ति कर सकते थे।
हम्म।
हम्म।
और उसके बाद आपको कुछ क्षेत्रों में मांग उठने लगी पूर्ति करने की, तो आप उसको धारा को मोड़ने के लिए आपने फिर दिमाग का इस्तेमाल किया, डिवाइड एंड रूल का।
हम्म। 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 जबकि मांग ये होनी चाहिए थी कि जो कोटा अभी आपने पूरा नहीं भरा है उसको भरो पहले, लेकिन अब मांग जो है उल्टी हो गई है।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। और फिर आपको राइडर्स मिल गए और जो राइडर्स मिले उनको आपने उल्टा लौटा दिया, यानी पौरुष के हाथियों को वापिस सेना को रौंदने के लिए लौटाओ।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो ये टेक्निक है और ये हमारे यहाँ ब्राह्मणिकल माइंडसेट जो है उसकी टेक्निक है।
हम्म। हम्म।
6743 जातियों में बटा हुआ हिंदुइज्म है उसको बाबा साहब ने चार जगह लाके कर दिया।
जी। हम्म।
अब ये एक जो शूद्र वर्ण है उसमें तीन हजार सात सात छः सौ कुछ जातियां हैं जो मंडल ओबीसी और SC-ST है, मंडल कमीशन से जो निकल के आई है, उनको अलग अलग दो ग्रुपों में बांट के ये आगे बढ़ रहा था।
हम्म। हम्म। ओबीसी जातियां हैं। हम्म। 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 हम्म।
और ये अब विधानसभाओं में, लोकसभा में इतना अग्रेसिव हो गया था कि ये प्राप्त कर रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब इनके सामने जो था कि इसको डिवीजन कैसे किया जाए, तो this is a technique to tackle this aggressiveness of schedule caste and backwards.
हम्म। हम्म।
तो इसको ये रोकना चाहते हैं और दैट्स वाई दिमाग इस्तेमाल किया गया।
हम्म। हम्म।
जहाँ तक गवई साहब के फैसले का है कि गवई साहब कहते हैं क्रीमी लेयर,
हम्म। हम्म। और वो दलित हैं, ये शेड्यूल कास्ट से हैं।
भाई ये भाई वो शेड्यूल कास्ट से हैं, एक अच्छी फैमिली से हैं, उनके बाप एमपी थे, हाँ, प्रिविलेज उठाया उन्होंने, अच्छी कम्युनिटी उसमें पले वो।
हम्म। तीन बार राज्यपाल रहे। हम्म।
First of all it is our the moral duty कि कितने लोग इसे गिव अप किए, आरक्षण को सरेंडर कर दो, अपने बच्चों को मत दिलवाओ।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे हम लोग तीन लाख से ज़्यादा तनख्वाह पाते थे तो हम लोगों ने वजीफा नहीं पाया हमारे बच्चों,
हम्म। क्योंकि वो कैप थी कि ढाई लाख से ज्यादा नहीं हो सकती।
कैप थी ढाई लाख से ज़्यादा, वैसे भी हम लोगों ने अप्लाई नहीं किया।
हम्म।
रही बात यह कि कॉलेज यूनिवर्सिटी वहाँ भी दाखिला और या उसके लिए उन्होंने अप्लाई किया होगा क्योंकि जगह मिलती नहीं, क्योंकि डिनाई करने का एक और तरीका है कि साहब वो एलिजिबल नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
तो सबसे पहले तो कितने लोग एलिजिबल नहीं है, नॉट फाउंड सूटेबल नहीं है, कितने कैरी फॉरवर्ड किए गए पद, फिर उनको कब भरा गया, कब उनको जनरलाइज कर दिया गया, तो ये ये जो प्रॉब्लम्स आपने क्रिएट करी, ये प्रॉब्लम पहले क्रिएट करते हैं, फिर उसका समाधान भी खुद ही खोज, अगले साल उसे कैरी फॉरवर्ड्स को भर देते हैं जनरल क्लास से।
हम्म। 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 हम्म, बोलते हैं कि कोई सूटेबल कैंडिडेट मिला नहीं तो आगे बढ़ा दो, एक दो साल उसको खाली छोड़ दो, फिर उसको जनरल में कन्वर्ट कर दो।
सूटेबल नहीं मिला, खाली थोड़े रखा जाएगा, जनरल से कन्वर्ट कर दिया, अब साठ वर्ष के लिए वो रिजर्व हो गया उसके लिए।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो this is the technique to tackle this problem.
हम्म।
ये ये एक तरह से हाँ, जो चोर लगाते हैं ना दीवार में कुंबल,
हम्म हम्म सेंध लगा देना।
सेंध लगाते हैं, उसी तरह का ये कुंबल लगाते रहते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
ये डकैती भी नहीं कर सकते, सीधे नहीं आ सकते।
हम्म।
अगर ये सीधे आए तो आदमी अलर्ट हो जाए।
लेकिन कल्याण जी, जैसे अभी हम देखते हैं सवर्णों की अगर हिस्सेदारी देखते हैं हम लोग, उनकी आबादी के मुताबिक तो उन, वो 90 परसेंट सभी पदों पर पहुंचे हुए हैं, 90 से ज़्यादा ही पदों पर वो हायर इंस्टीट्यूशंस में मिलेंगे, जुडिशरी में मिलेंगे, मीडिया में मिलेंगे, मंत्रालयों में मिलेंगे, सब जगह पहुंचे हैं। अब हम धीरे धीरे थोड़ा सा बढ़ रहे थे, पढ़ लिख कर आगे आ रहे थे, तो अब हम सवाल पूछ रहे थे कि आप अपनी आबादी से इतना ज़्यादा क्यों हैं, आप हिस्सेदारी सबको दो। अब हमें सवाल वहाँ पूछना चाहिए था, लेकिन अब सवाल उनसे ना पूछ के हम आपस में लड़ रहे हैं कि आप खा गए, चमार खा गए, मीणा खा गए, यादव खा गए।
अब देखिए जो हमारा जो धारा थी वो लिबरेशन की थी, आज़ाद होते थे।
हम्म हम्म हम्म
हिंदुइज्म में हम लोग कैद थे, एक सेगमेंट में कैद थे।
हम्म हम्म हम्म
जो शूद्र वर्ण है वो एक पेशे के लिए, यानी झाड़ू के लिए, चमड़ा साफ करने के लिए या गंदे पेशों के लिए एक सेगमेंटों में कैद था।
हम्म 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 हम्म
वहाँ से हम पेशा भी नहीं बदल सकते थे।
हम्म
बाबा साहब ने आर्टिकल 19 में हमारे स्वतंत्रता दे दी, हम पेशेवर स्वतंत्रता में चले गए, वहाँ कोई भी कर सकते हैं, पढ़ाई लिखाई कर सकते हैं।
कोई भी काम कर सकते हैं। हम्म हम्म हम्म
उसका जिन लोगों के समझ में आ गया, पढ़े, कॉलेज गए, मेहनत की, सिपाही बने, दरोगा बने, डीएसपी बने, एसपी बने, आईपीएस हुए, तो जो बिना कोशिश के तो नहीं, किसी हलवाए आदमी को तो कोई गवर्नमेंट एसपी नहीं बना सकती।
हम्म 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 सही बात है।
उसको कम से कम बीए पास करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, तब वो कंपटीशन में आएगा, तब जाके ट्रेनिंग करेगा, फिर धीरे धीरे वो प्रमोट होगा।
हम्म हम्म एक मिनिमम क्वालिफिकेशन है, वो आपको फुलफिल करना पड़ेगा।
मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो आपको फुलफिल करनी पड़ेगी।
हम्म
और एक जो डिपार्टमेंटल अनुशासन है उसका फॉलो करना पड़ेगा, फॉलो।
पालन करना पड़ेगा। हम्म
तो हमको ये लिबरेशन मिला आज़ादी के बाद।
जी।
ये हो सकता है थोड़ा बहुत पहले भी मिला हो, चूँकि बाबा साहब वगैरह सब पढ़ लिख गए थे, स्वामी अच्युतानंद जी थे, वो भी चला रहे थे इसको, आंदोलन को।
हम्म हम्म हम्म
ये आंदोलन संतों से, रवि संत रविदास के बाद और संत विदा के बाद मैं समझता हूँ कि स्वामी अच्युतानंद ने आर्य समाज के माध्यम से चलाया।
हम्म हम्म हम्म
और स्वामी अच्युतानंद अपनी अछूतों की गिनती कराने में सफल हुए अंग्रेज़ों से।
हम्म।
1911 या 1921 से ये गिनती अलग से होना शुरू हो गई। हम एक अलग सेगमेंट हो गए सोसाइटी के।
हम्म। हम्म।
हिंदुइज्म का हिस्सा तो थे लेकिन हम अछूत थे, अनटचेबल थे।
अछूत थे, अनटचेबल्स थे हम लोग। हम्म।
तो अछूतों के लिए फिर सुविधाएं देना शुरू किया अंग्रेजों ने भी। 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में ही आरक्षण की व्यवस्था कर दी।
जी।
उसके बाद 1950 में बाबा साहब के प्रयासों से काफ़ी आरक्षण मिला,
हम्म।
बावजूद शासकों के कि नेहरू जी का उदाहरण देते हैं कि नेहरू जी किसी तरह का नहीं चाहते थे, उन्होंने चिट्ठी लिखी, प्रधानमंत्री अभी दिखा रहे थे, ठीक है नहीं चाहते थे, नेहरू जी नहीं चाहते थे, नेहरू जी पॉलिटिकल लीडर थे, नेहरू जी की पार्टी में बहुत ज़्यादा ब्राह्मण सेगमेंट नेता थे, उनके दबाव में रहते थे।
वो तो मना कर रहे थे कि आरक्षण नहीं देना चाहिए। हम्म। हम्म। हम्म।
नेहरू बजात खास इंग्लिश थे, बहुत ज़्यादा ओपन माइंड थे, लेकिन इंडिया में तो लीडरशिप कर रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे जिन्ना भले इस्लामिक रूल्स के खिलाफ रहते थे, लेकिन इस्लामिक पॉलिटिक्स तो मुसलमानों की कर रहे थे।
पॉलिटिक्स तो इस्लाम का किया। हाँ, हाँ, हाँ।
तो उसी तरह से नेहरू जी का हिसाब था। नेहरू जी ओपन थे, इंग्लिश ज़्यादा थे और इनके दबाव में भी थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो कांग्रेस में ज़्यादातर नेतागण सवर्ण या ब्राह्मण थे, उनकी कंडीशन थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्हीं की पुत्री इंदिरा गांधी आई, उन्होंने आगे बढ़ के काम किया, उन्होंने इस आरक्षण को फोर्सिबली लागू किया, पदों को 50% भरवाया, पट्टे दिए लोगों को जमीनों के जो खाली जमीन पड़ी थी, और उससे ये हुआ कि एक तबका खड़ा हो गया,
हम्म। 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 एक एक मिडिल क्लास खड़ा हुआ दलितों में।
सन 75 से 82 तक जितनी भर्तियां हुई हैं फोर्सेस की, क्लरिक्स की, डिपार्टमेंटों की, सब रेलवेज की, सब इंदिरा गांधी के प्रयासों के अनुरूप हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और उसका नतीजा ये हुआ कि आजकल आप रिटायर जो तबका देख रहे हैं वो सब दुनिया भर का खड़ा कर दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सिर्फ इंदिरा गांधी के उस आंदोलन की देन है जो उन्होंने 1975 में शुरू किया था।
हम्म।
मैं तो जयप्रकाश जी से पूछता हूँ, वो सोशलिस्ट थे और वो इंदिरा जी का विरोध कर रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
भैया कौन सा सोशलिज्म के खिलाफ काम कर रही थी इंदिरा जी?
हम्म।
अगर वो गरीबों को पट्टे दे रही थी, अगर वो कर्जा माफ कर रही थी साहूकारी अधिनियम लाके, अगर वो इंटरकास्ट मैरिज या इंटर रिलीजन मैरिज का एक्ट बना रही थी, तो क्या बुरा कर रही थी?
हम्म। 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 बुरा ये था ना कि समाज को एक जो ढांचा बना हुआ था वो टूट रहा था। वो ढांचा टूटेगा तो जाति व्यवस्था टूटेगी, कहीं उसके स्वरूप टूटेंगे, तो तकलीफ लोगों को ये भी थी ना।
तो तो मैं मैं हालांकि उस ज़माने में कॉलेज में था, तो हो सकता है कि हम लोग भी उसमें भीड़ के मेंबर रहे हों, तो लेकिन अब मैं पढ़ने के बाद लगता है कि इंदिरा जी ने उस ज़माने में आठ या दस लॉ बनाए हैं और वो सब गरीबों के फेवर के लॉ हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। तो वो लोगों का फायदा क्या समाज के हमारे सभी वर्गों को पहुंचा है?
हमारे शेड्यूल कास्ट के लिए खास तौर से ज़्यादा फायदा हुआ है।
हम्म।
आ, हाँ हाँ वो मैं आपको बता रहा हूँ।
शेड्यूल कास्ट में लेकिन सवाल ये है कि कुछ कम्युनिटीज को ज़्यादा फायदा हुआ और कुछ कम्युनिटीज को फायदा नहीं हुआ।
अब उस उसमें
ये जो
आज का जो विषय है वो यही है कि सब वाल्मीकि और दूसरी कम्युनिटीज हैं, नंबर्स कम है,
हम्म, जिनका नंबर्स कम है, वो संख्या के लिहाज से जो छोटी जातियां हैं उन तक नहीं पहुंचा फायदा।
उनका उन तक नहीं पहुंचा।
हाँ, और इसको एक्सेप्ट भी करना पड़ेगा ना।
तो ये ये बिल्कुल स्वीकृत है, लेकिन चूंकि ये सिस्टम पहले से इन्होंने ऐसा बना रखा है कि जैसे वो कहते हैं कि आज आप बीए नहीं करेंगे तो आप उसमें एलिजिबल नहीं होंगे, इंटर नहीं करेंगे तो सिपाही नहीं बनेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो अब आपको पढ़ना तो पड़ेगा, स्कूल तो जाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
कोशिश की गई उस समय पढ़ाने की भी, कई लड़के हमारे साथ भी पढ़े, लेकिन उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनके फादर या मदर सब जो जो छोटी नौकरी जो मिल गई, छोटा लालच, उस सफाई की जो नौकरी सरकारी मिल गई उसी में रह गए और उसी को उन्होंने अडॉप्ट कर लिया।
हम्म। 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 हम्म हम्म। आप की कह रहे हैं कि वो शिक्षा के महत्व को नहीं समझा, जैसे बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर कहते थे कि ये पेशे छोड़ दो जिसमें डिस्गस्टिंग फील आता है और कलम को पकड़ो, झाड़ू को छोड़ दो।
नहीं समझते। तो इसके लिए हाँ, बाबा साहब ने एक बार इनके इसी वाल्मीकि मंदिर पर जो दिल्ली में है, यहीं आकर के पंचकुइया मार्ग यहाँ भाषण दिया।
हम्म, पंचकुइया मार्ग पे। हम्म हम्म हम्म
उनका भाषण मैंने पढ़ा, उनका भाषण छोड़ के चले गए। उन्होंने कहा पहले झाड़ू छोड़ दो, दुनिया में सफाई ज़्यादा है भारत से, वहाँ झाड़ू लगाने वाली कोई कम्युनिटी नहीं है, सभी झाड़ू लगाते हैं और हमसे ज़्यादा साफ है, भारत से ज़्यादा साफ है ब्रिटेन और अमेरिका।
हम्म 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 हम्म
लेकिन हमारे यहाँ कम्युनिटी वाइज बांट दिया गया कि झाड़ू लगाना है।
हम्म
भाई अगर आप झाड़ू लगाएंगे और शाम को सो जाएंगे खा पी के, तो फिर आपके घर तरक्की नहीं आएगी।
हम्म हम्म हम्म
आपको गंदे पैसे छोड़ने होंगे। बाबा साहब ने ये कहा था सीधे सीधे।
हम्म
चमार खाल खींच करके उसे बेच आते थे, वो कॉस्टली बिकती है, आज उसकी कीमत बहुत ज़्यादा है।
हम्म लेदर इंडस्ट्री बहुत बहुत फ्लरिश किया है।
लेदर इंडस्ट्री में काफ़ी कीमत है, फ्लरिश करी है, लेकिन उसकी वजह से नफरत थी, गंदा पैसा था।
हम्म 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 उन्होंने छोड़ दिया उसको।
बाबा साहब के कहने से सबने छोड़ दिया।
हम्म हम्म
बल्कि जो चमड़े का काम करते थे उनके यहाँ रिश्तेदारी तक बंद कर दी लोगों
हम्म हम्म हम्म
ने, एक ही जाति, और अल्टीमेटली सबने छोड़ दिया।
हम्म
और सब फावड़ा कुदाल लेकर के सड़कों पर मजदूरी में काम किए
दूसरे पेशे में आ गए। हम्म हम्म
और आगे बढ़े, बच्चों को पढ़ाया, मौका मिला पुलिस में, फौज में, जहाँ भी तो मौका मिला छोटी नौकरियों में, सब जगह वो भर्ती हुए।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
उसी का नतीजा है कि उनकी दूसरी संतान इंजीनियर, डॉक्टर, रिसर्चर, सब तरह के लोग मिल रहे हैं।
हम्म हम्म।
विदेश भी जा रहे हैं, ज़्यादातर तो विदेश में बस रहे हैं।
हम्म हम्म। और ऐसा नहीं है कि उनकी पहली पीढ़ी कोई बहुत अमीर घराना है, वो एक दो पीढ़ी से ही ये सब।
क्योंकि ना ना जी, सब अमीर घराना होता कहाँ से? शूद्र को तो पावर ही नहीं था प्रॉपर्टी रखने का।
Right right.
हमारे पास प्रॉपर्टी नहीं थी, अगर हम इकट्ठी भी कर लेते तो उसे छीन लेते थे।
हम्म। छीन लेते थे, ये तो विधान है इनके।
ये तो इनका विधान है।
हम्म हम्म।
तो इस इस हिंदू विधान से हम लोगों को आज़ादी सिर्फ इस संविधान से मिली है।
हम्म हम्म हम्म।
और अब इसमें इन्होंने डिसमेंटल करने का प्रोग्राम शुरू कर दिया।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट के जज को कम से कम पहले एक डाटा तो मंगाना चाहिए था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से
हम्म नेशन वाइड कोई डेटा होता।
कि भैया है क्या स्थिति, ये तो मुझे बताओ।
हम्म हम्म।
बस एक प्रिंसिपल ही है कि वाल्मीकि को नहीं मिला तो इन्होंने एक फैलाया है।
हम्म। हम्म।
अब बहुत सारी जगह डाटा, अगर जैसे बिहार का डाटा है वह ठीक है, मुसहर को नहीं मिला, लेकिन कुछ कास्ट ऐसी है जो संख्या में कम है और पदों में ज़्यादा है।
हम्म। पदों में ज़्यादा है। हम्म।
जैसे धोबी या सोनकर का कुछ लगा उसमें कि वो बाई चांस जो सिविलाइज सोसाइटी है उसके नज़दीक रहते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
वाशरमैन और जो
लेकिन इस ये ये आपकी बात को मैं समझ रहा हूँ कि उन्होंने वो पेशा छोड़ के शिक्षा के महत्व को अपनाया, वो थोड़ा आगे गए। लेकिन जिन कम्युनिटीज़ में मान लिया अगर हम वाल्मीकि कम्युनिटी का ज़िक्र करें, वो अपना पेशा नहीं छोड़ पाए, तो पेशा छोड़ने की कुछ मजबूरियाँ भी होती हैं ना। अगर मैं वो काम करना छोड़ दूँ तो मेरा पेट कैसे भरेगा, मेरे बच्चों का पालन पोषण कैसा होगा, मेरी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, तो मजबूरी भी तो है ना। एक एक वर्ग को मजबूर भी बना के रखा गया ना कि आप वही पेशा करते रहें, उससे आगे आप सोच ही ना पाएँ, आपको इतना ही पैसा दें कि आपका बस खाना खर्चा चलता रहे और आप एक उसमें रहें, इससे ज़्यादा आप सोच ही ना पाएँ।
तो अगली पीढ़ी के लिए प्रयास कर सकते हैं।
हम्म।
मैंने एक प्रयास किया यहाँ रविदास मंदिर पर, कोचिंग करा के बच्चों को नौकरियों में निकालने का।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें जो शेड्यूल कास्ट के बच्चे हैं तीस चालीस निकल गए।
हम्म। अच्छा।
और वाल्मीकि मोहल्ले में है मेरा कोचिंग सेंटर, वहाँ मैं प्रयास करके हार गया।
हम्म, तो कैसा एक्सपीरियंस है?
मेरे यहाँ जो लड़की उसको साफ करती थी, उसके बच्चे पढ़ रहे हैं, इंटरमीडिएट पास है लड़की।
हम्म।
मैंने कहा उसको कोचिंग में भेज दो, यहाँ पढ़ के वो किसी सरकारी नौकरी में चली जाएगी।
हम्म। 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 अच्छा, आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करवाते हैं?
हाँ, कंपटीशन की तैयारी कराता हूँ मैं, एक कोचिंग सेंटर चलाता हूँ लोगों के सहयोग से, तो उसमें बच्चे निकल रहे हैं छोटी नौकरियों में।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
तो दो टीचर रखा हूँ, तो मैं खुद नहीं पढ़ा पाता ज़्यादा, तो उनको पढ़वाता हूँ।
ओके।
तो वो अटेंड नहीं किया।
हम्म।
अब ये एक साइकोलॉजिकल अध्ययन करना पड़ेगा कि जो नवयुग मार्केट में वाल्मीकि बस्ती, जो जाट जटवाड़ा जट जाटवों का रविदास मंदिर उसके पास है, वहाँ सारी शिक्षा उपलब्ध है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम लोग प्रमोट भी करना चाहते हैं, अच्छे टर्म्स भी हैं, कोई हमारी रंजिश नहीं है, लेकिन वो आते नहीं।
हम्म। हम्म। नहीं आ रहे। हम्म। तो
तो एक तो सामाजिक अध्ययन ये होना चाहिए, एक साइकोलॉजिकल भी हो, सामाजिक अध्ययन हो कि भाई ये क्यों है।
हाँ। हाँ।
और
मैं मैंने अभी दो दिन पहले ही एक डिबेट रिकॉर्ड किया, कुछ वाल्मीकि कम्युनिटी के स्कॉलर्स के साथ में मैंने रिकॉर्ड किया, तो उनमें से एक हमारे साथी थे, उनका ये कहना था कि जो आदमी बहुजन आंदोलन चलाते हैं, जिन जातियों के लोग जो अम्बेडकराइट आंदोलन चलाते हैं, मिशनरी आंदोलन चलाते हैं, वो हमारे यहाँ आते ही नहीं हैं, वो हमारे यहाँ कोई कोशिश ही नहीं करते, हम हमको ऊपर ले जाने की कोई कोशिश ही नहीं करते। तो आपका एग्जाम्पल बताता है कि कोशिश हो रही है, लेकिन वो पहुँच नहीं रहे।
कोशिश हो रही है, मेरे भीम आर्मी में वहाँ पर कम से कम पंद्रह बीस लड़के हैं भीम आर्मी के, वो वाल्मीकि लड़के हैं और बड़ा वेल टू do हैं, लेकिन मैं कहता हूँ भैया पढ़ने को भेज दो किसी को, अभी पढ़ने को नहीं भेज पाए वो।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये एक मुझे लगता है कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम भी है।
हम्म।
तो इसके लिए हमारे जितने अध्येता हैं, जितने गुरु हैं, उन लोगों को वहाँ पे कुछ जाकर के प्रवचन करना चाहिए और बोलना चाहिए कि भाई आओ पढ़ो।
हम्म। हम्म। पढ़ो।
हमारे यहाँ तो उल्टा काम चलता है, चमार खा गया, जाटव खा गया, पासी खा गया।
हम्म। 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 हम्म।
भाई ये ये जब जगह खाली है और वो पढ़ा लिखा है तो वो तो जाएगा,
हम्म। हम्म। हम्म।
नहीं तो कैरी फॉरवर्ड होके ब्राह्मण आएगा,
हम्म। और जनरल में कन्वर्ट कर देगा।
जनरल में चली जाएगी, तो आपके जेब में तो नहीं जा रही।
हाँ हाँ। हम्म।
और ये कोई वस्तु नहीं है कि जिसको आपके जेब में डाल दिया जाए।
घर पे आके कोई नहीं देगा ना, आपको एक मिनिमम क्राइटेरिया फुलफिल करना पड़ेगा, आपको उसके लिए एलिजिबिलिटी में जाना पड़ेगा।
हाँ ये हाँ कोई सुविधा है गवर्नमेंट की तो पाँच का साढ़े चार किलो ही तो दे रही है, लेकिन लेने तो आटा जाना ही पड़ता है, राशन लेने तो जाना पड़ता है।
हम्म। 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 हम्म।
अब आप जाएंगे नहीं, पढ़ेंगे नहीं, पैसा है, ऐसा नहीं है कि दिल्ली और आसपास एनसीआर में वाल्मीकि कम्युनिटी के लोग जो सरकारी सेवा कर रहे हैं या और कहीं सेवा कर रहे हैं झाड़ू के काम से, उनकी आर्थिक स्थिति चमारों से कहीं ज़्यादा बेहतर है।
हम्म। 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 आपको ऐसा लगता है?
ऐसा है, लगता नहीं है, क्योंकि जाटव कम्युनिटी में बहुत ज़्यादा लोग हैं, तो उसमें जो ऊपर का तबका है वो थोड़ा आपको दिखाई पड़ता है कि मालदार है नौकरियों से या किसी काम धंधे से।
हम्म। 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 आबादी ज़्यादा, आप ये कह रहे हो।
अदरवाइज अदरवाइज गरीबी वाल्मीकियों से ज़्यादा है,
नंबर्स क्योंकि ज़्यादा है, संख्या बल ज़्यादा है।
नंबर ज़्यादा है।
हाँ।
अगर गरीबी का निचला स्टेटा देखा जाएगा तो जाट और चमार इनमें गरीबी ज़्यादा है, जबकि एनसीआर के वाल्मीकियों में जो स्टेटस ऑफ इकोनॉमी है वो बेटर है,
हम्म। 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 Because maximum of them are you know working somewhere. वो वो ये एमसीडी में, नगर निगम में, वो भले ही वो स्वच्छकार हैं लेकिन वो काम कर रहे हैं।
Working है वो। हाँ हाँ हाँ, उनको जॉब सिक्योरिटी है। हाँ, जॉब सिक्योरिटी है।
हम्म। लेकिन अब सब तो आउटसोर्स हो गया ना, अब तो सब ठेके पे हो गया, अब तो उनकी स्थिति खराब हो रही है ना।
और अब तो इनका स्थिति तो वहीं खराब होगी ना, आउटसोर्स होगा तभी तो उनका जो हिंदू फिलॉसफी यही तो है कि भूखा रखो तब वो झाड़ू लगाएगा, जब तक कमर नहीं झुक जाएगी तब तक वो झाड़ू नहीं लगाएगा।
हम्म। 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 हम्म, तो एक एक सियासत है इसके पीछे।
तो वो सियासत है उनकी, वो उनका जो स्किल है टू कंट्रोल द पीपल, तो वो इनको भेड़ बकरियों की तरह कंट्रोल करना चाहते हैं, अमानवीय कंट्रोल है उनके हाथ में, वो उसको करना चाहते हैं।
हम्म हम्म। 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 हम्म हम्म। हम्म।
और आपस में लड़ा देना it's a one of the मतलब एक इजी गोल है
हम्म।
कि इनको आपस में लड़ा दीजिए तो फिर हमको कुछ करने,
हम्म, सरकार की भूमिका की कोई बात नहीं कर रहा, जो जनरल कैटेगरी के सब चीज़ें कब्जे किए हुए हैं उस पर कोई बात नहीं कर रहा, आपस में लड़ रहे हैं, आपस में लड़ रहे हैं, तो वो तो एकदम अपने मकसद में कामयाब होते नजर आ रहे हैं।
हाँ, ये एक दूसरे की, हाँ, एक दूसरे की टांग पकड़ के खींचे रहेंगे, हाँ, सेफ हो जाएंगे। वो अट्ठानवे परसेंट है तो अट्ठानवे परसेंट ही रहेंगे, हम लड़ते रहेंगे।
हम्म, और हम आपस में लड़ते रहेंगे। तो ये जैसे अभी आंदोलन का एक जिक्र हो रहा है कि अभी 21 अगस्त को, अभी हालांकि ऑफिशियल अनाउंसमेंट्स बहुत सारे संगठनों ने नहीं किए, लेकिन सोशल मीडिया पे चल रहा है। आंदोलन की बात हो रही है कि भारत बंद करेंगे 2 अप्रैल 2018 का जो SC-ST Act के खिलाफ जो आंदोलन हुआ था उससे भी बड़ा आंदोलन हम लोग करने वाले हैं। लेकिन मैं सोशल मीडिया पर लगातार देख रहा हूँ कि बहुत सारे जो संगठन है, वाल्मीकि संगठन है, वो कह रहे हैं कि हम तो नहीं करेंगे बंद, हम तो इसके खिलाफ हैं। तो ये बंद के दौरान ऐसा तो नहीं है कि एक दूसरे के सामने आ जाएं, एक दूसरे से उलझ जाएं, ऐसी ऐसी स्थिति बन जाए?
नहीं, वो मुझे नहीं लगता कि चूंकि वो सहयोग न दे ये तो बात हो सकती है, लेकिन उलझने वाली बात तो चूंकि नहीं पॉसिबिलिटी, उलझना तो नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म, ऐसा नहीं होना चाहिए।
अपना अपना वो भी आंदोलन कर सकते हैं, आंदोलन अपना ये भी कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
आंदोलन तो आंदोलन है, अपनी मांग उठा रहे हैं शांतिपूर्ण तरीके से, एक दूसरे के कोई खिलाफ तो है नहीं।
शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन हो, क्योंकि SC-ST Act में हमारे बहुत सारे लोगों की जान गई है, ये वो अनुभव बहुत खराब रहा है, बड़ा।
हाँ, एक दूसरे, हाँ, कोई गवर्नमेंट नहीं है वही जो जो चमार जाटव, कोई सरकार, भारत सरकार तो है नहीं जो उससे कोई आप छीन लेंगे, जेब से तो आप निकाल नहीं लेंगे।
हाँ। हम्म। छीन लेंगे। हम्म। हम्म।
कोई वाल्मीकि कहे इसकी जेब से निकाल लो पद, तो नहीं निकलना ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
पद तो जब क्रिएट होंगे, भर्तियां खुलेगी तभी भर्ती होगा, जब आप दसवीं पास करेंगे, जब आप कंपटीशन में आएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ ठीक है, आप आइए, वेलकम, ये तो हमारा उद्देश्य है, जितने अम्बेडकरवादी लोग हैं उनका तो ये सपना है कि हम सब आगे बढ़ा पाएँ, अपने छोटे भाइयों को, बराबर के भाइयों को, सबको बरा बराबर ला पाएँ, ये तो अच्छी बात है।
हम्म।
तो वेलकम करते हैं। मैं तो अपना पूरा प्रयास करता रहता हूँ, अपने गांव में भी प्रयास करता हूँ, यहाँ शहर में भी प्रयास करता हूँ, लेकिन सफल नहीं हो रहा हूँ कि कोई वाल्मीकि बच्चे बच्चियाँ आए, सहयोग करें, पढ़ें।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा, एक सवाल का और जवाब दीजिए। ये क्रीमी लेयर का भी जिक्र हुआ है कि क्रीमी लेयर लागू होनी चाहिए।
जी,
हालांकि अभी लागू करने का फैसला नहीं हुआ है, लेकिन सुझाव दिया गया है कि क्रीमी लेयर लागू होनी चाहिए, राज्य तय करें और इन कुछ जातियों को बाहर कर दें। इसको कैसे देख रहे हैं?
ये राज्य की ड्यूटी नहीं है, न राज्य के अधिकार में है।
हम्म।
जो अनुसूचित जातियां हैं, शूद्र जातियां हैं, वो एक ऐतिहासिक कारण से डिवार की गई थी अधिकारों से।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर वो उनके यहाँ अधिकार पहुंच जाता है तो ऑटोमेटिकली उनको सरेंडर कर देना चाहिए।
हम्म।
जैसे आप गैस सरेंडर कर दिया नरेंद्र मोदी जी के कहने से, वॉलंटियर होना चाहिए।
हम्म। हम्म। वो वॉलंटियर होना चाहिए ना, फोर्स नहीं होना चाहिए कि आपको बोलें कि नहीं आपको छोड़ना ही छोड़ना है।
हाँ, फोर्सिबली अगर करेंगे तो हाँ।
अब जैसे आप, आप एक, आप बहुत सारे लोग, आप जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, मैं एक चपरासी का बेटा हूँ। मेरे पिता जो हैं, माँ जो हैं, चपरासी की नौकरी करते रहे और मैं चपरासी से, अ, उस नौकरी की वजह से मैंने पढ़ाई लिखाई की और देश के चार बड़े मीडिया संस्थानों में प्राइवेट नौकरी की और मैं अभी आरक्षण का फ़ायदा नहीं ले रहा। मुझे आरक्षण का एजुकेशन में भी फ़ायदा नहीं लिया और नौकरी में भी नहीं मिला, तो मैंने वॉलंटरली गिव अप कर दिया क्योंकि वो प्राइवेट सेक्टर में है ही नहीं reservation. तो ऐसे बहुत से दलित हैं जो वॉलंटरली वो काम अलग कर रहे हैं, प्राइवेट इंडस्ट्री में जा रहे हैं।
नहीं है से, आ, आपने बताया
अब दो ही दो परसेंट तो नौकरियां हैं सरकारी, बाकी तो सारी अन, अन
सेम में सेम है मेरी एग्जाम्पल है जो आपने बताया।
हम्म। हम्म।
मैं तो ग्रामीण मजदूर के यहाँ पैदा हुआ और फिर मैं शहर में रहा, मेरे बच्चे यहीं गाजियाबाद में पढ़ाए, तो मेरे बच्चे सब वेल क्वालिफाइड हैं।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
एक बेटी जो है लॉ में रिसर्च कर रही है, पीएचडी कर रही है, बेनेट यूनिवर्सिटी में पढ़ रही है, तो वहाँ कोई आरक्षण से मतलब नहीं।
हम्म। हम्म। हाँ। कोई आरक्षण नहीं।
बेटा है वो प्राइवेट जॉब कर रहा है कंपनी में, आईटी कंपनी में।
हाँ। हाँ।
बड़ी बेटी है वो एमएससी है, उसकी कोई आरक्षण की जरूरत नहीं।
हाँ। तो बहुत सारे बच्चे हमारे वेल सेटल्ड फैमिलीज के वो reservation को अवेल ही नहीं करते हैं।
हाँ, दामाद दामाद प्रोफेसर है, वो वो प्राइवेट स्कूल प्राइवेट कॉलेज में प्रोफेसर है।
हाँ। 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 जी।
तो मैं तो नहीं समझता कि मेरे तीन बच्चों में कोई भी reservation का लाभ,
लेकिन ये भ्रम फैलाते हैं, आईएएस का बेटा आईएएस बन गया, उसका बेटा आईएएस बन गया, एक घर से चार आईएएस बन के आ गए, ये सब भ्रम की स्थिति नहीं बना दे रहे हैं।
लेकिन लेकिन अगर आप प्रिंसिपली इसको बाहर कर देंगे तो फिर आप दूसरे तरफ ये तैयारी कर रहे हैं कि वो जगह खाली रखेंगे और उसे आप उससे उसे हाँ उससे उसे आप सवर्ण से भरेंगे और अपना लाभ उठाएंगे।
हाँ। और आगे आने वाले समय में आप तो बाहर निकाल देंगे, हम्म, उसका खतरा बढ़ जाएगा। हाँ। हाँ, और ये, और इससे बिल्कुल ये भी खतरा है, अ, कल्याण जी कि आने वाले दिनों में आप ये कह दें कि भाई अब तो देश में सिर्फ आर्थिक आधार पर ही आरक्षण रहेगा, गरीबी के आधार पर, बाकी सब तरह के आरक्षण खत्म हो जाएंगे, इस बात की गुंजाइश है।
लेकिन हाँ, अगर आपने आर्थिक आरक्षण लगा दिया तो सब खत्म।
ई डब्ल्यू एस दस परसेंट ऑलरेडी आपको दिया हुआ है।
हाँ, जितने झूठे सर्टिफिकेट आर्थिक पटवारी जी से बना देते हैं, हाँ, इनकी आमदनी दस हजार रुपये से कम है महीने की, बस हो गया गरीबी का आरक्षण, और वो बना देते हैं मात्र तहसील से बन जाता है।
हाँ। अभी यूपीएससी में कितने लोग पकड़े गए? हम्म। हम्म। हाँ। वो बन जा रहे हैं, उस पर जिक्र नहीं हो रहा। हम्म, हम्म।
और तमाम सारे लोग जो ईडा,
आप तो डीसीपी हैं, समझ रहे होंगे सिस्टम कैसे काम करता है।
हाँ मैं तो देखा हूँ कि वो जिनके पास ट्रैक्टर है वो भी अनाज खा रहा है उसका, पीडीएस का जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन राशन का हाँ तो वो खाता है।
<laughs> हाँ। जी। राशन मिलता है, कोटे वाला राशन है, हाँ।
और हाँ
तो स्थिति खराब आप दिखा सकते हैं, ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट ले सकते हैं, इससे खतरा लगातार बढ़ेगा।
हाँ ये तो करप्ट सोसाइटी है ना भारत की।
मैं आपसे चाहूँगा कि आखिर में चलते-चलते आप, क्योंकि अभी समाज में मैं अ, बहुत ज़्यादा बंटवारा देख रहा हूँ, नफ़रत देख रहा हूँ, कमेंट्स में, सोशल मीडिया पे, इन पर्सन मुझे तमाम कॉल्स आ रहे हैं और लोग इस डिबेट को समझने की जगह एक दूसरे से उलझने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप एक एडवाइस दें लोगों को, दर्शकों को कि शांति से रहें, आप जो हैं शांतिपूर्ण तरीके से रहें और एक दूसरे से बात करें, संवाद करें और एक दूसरे को समझने की कोशिश करें।
हाँ ये इसके लिए डिस्कशन होना चाहिए, ग्रुप डिस्कशन करें, आए लाइब्रेरीज में आए, जो यहाँ के लोग हैं और हम रविदास टेंपल ट्रस्ट में सिद्धार्थ इंटर कॉलेज है, वहाँ एक लाइब्रेरी है, हम लोगों ने एक हॉल बना रखा है, आए बहस करें।
हम्म। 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 हम्म।
और इससे लॉस ये होगा कि वो जगह खाली रखी जाएंगी। बल्कि ये आप कह रहे आर्थिक, आर्थिक में तो हमारा जितना वाल्मीकि समाज है जो सरकारी नौकरी पाता है, जिसकी तीन लाख से ऊपर ज़्यादा है वेतन, उसका कोई बच्चा नौकरी में नहीं आ सकता, क्योंकि वो इनकम टैक्स देता है
हम्म। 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 कैसे? अच्छा, तीन लाख से ऊपर ब्रैकेट में चला जाएगा।
तीन लाख से ऊपर वाला, फिर आप वो कैसे मांग लेंगे आरक्षण?
हाँ। हम्म।
आउट,
जैसे आप बहुत सारी जगह पे ये होता है कि आप ढाई लाख से ज़्यादा आपकी फैमिली इनकम है तो आप स्कॉलरशिप्स नहीं ले सकते, और जबकि ईडब्ल्यूएस में आठ लाख रुपए है, उनको आठ लाख की लिमिट है।
वजीफा नहीं पा सकते ना। हाँ लेकिन हाँ लेकिन अगर आर्थिक आरक्षण जैसे आप पूछ रहे थे, वो अभी ध्यान आया मुझे, अगर ये लागू होता है आर्थिक आरक्षण, तो एक भी सरकारी नौकरी करने वाले सफाई कर्मी का बच्चा फिर आरक्षण का लाभ नहीं पा सकता, क्रीमी लेयर में चला जाएगा।
हम्म। हम्म। वो उसको क्रीमी लेयर में डाल देंगे कि भाई आप तो इनकम टैक्स पे कर रहे हैं, इनकम टैक्स के स्लैब में आते हैं, जाइए क्रीमी लेयर में चले जाइए। तो ये एक खतरा बना रहेगा। ये कह देना कि सिर्फ एक जाति को फायदा होगा, एक को नुकसान होगा, ये एक तरह का भ्रम फैलाने वाली बात है।
और जी, जो वाल्मीकि बुद्धिजीवी है वो केवल अज्ञानी न रहे, इस पर ठंडे दिमाग से सोचें, बहस करें, बाबा साहब के भाषणों को भी पढ़ें।
हम्म। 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 हम्म।
अभी आपके ही इंटरव्यू में एक लड़का पढ़ के बता रहा था, वो निगेटिव कमेंट्स और कैप्शंस लगाना बहुत आसान है। बाबा साहब बहुत बड़ा एक भंडार है ज्ञान का, उसके उनके बहुत सारे किताब हैं, उनको पढ़िए जो सामाजिक स्तर आपका बौद्धिक स्तर आवे।
हम्म। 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 हम्म।
तो जब भी आप एकता से रहेंगे और आगे बढ़ेंगे तब कुछ पाएंगे, नहीं तो इस देश में एक भी ऋषि ऐसा नहीं हुआ जो ईमानदारी से न्याय बांटा हो।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म,
मैं मॉरलिस्टिक आदमी की भी कह रहा हूं, न कोई किंग हुआ भारत का जो हिस्ट्री में जिसने न्याय बांटा हो, सामाजिक न्याय नहीं किया है।
हम्म।
अब बाकी की स्थिति क्या है, न कोई देवी न देवता, सब काम किए हैं तो डिवीजन के और अपनी विजय के।
हम्म हम्म।
हमारा देश का आदमी अपनी विजय के लिए कामना करता है, प्रार्थना करता है, लेकिन सु, सुधार के लिए नहीं करता है।
हाँ, लेकिन कुछ हमारे शाहू महाराज जैसे लोग हुए हैं, अशोक सम्राट जैसे लोग हुए हैं जिन्होंने न्याय किया है।
हाँ, ये तो खैर आज के समाज सुधारक हैं, हाँ, हाँ, जिन्होंने न्याय किया है।
ये, ये हाँ, ये हमारे समाज सुधारक हैं जिन्होंने न्याय किया है। और हमारे लोग जब सत्ता में होते हैं तो वो करते हैं। बहन जी जब मुख्यमंत्री बनी है तो ज़मीन के पट्टे उन्होंने सबको दिए, नौकरियां उन्होंने सबको दिया, ऐसा नहीं ना कि चुन चुन के दिया।
हाँ,
बाबू जगजीवन राम जब मंत्री थे तो सबको नौकरियां दे रहे थे, उन पर आरोप लगा दिए।
बाबू जगजीवन राम का एक एक बहुत बढ़िया निर्णय याद आता है।
हम्म।
उन्होंने सफाई कर्मी जो रेलवेज में थे वो पार्ट टाइम जॉब था, उसको उन्होंने परमानेंट कर दिया, फु, हाँ, फुल फुल डे कर दिया।
हम्म। जी, इंदिरा गांधी से लड़ाई की थी उन्होंने। हम्म।
तो उन्होंने कहा आधे समय ये क्या करेंगे, इनका काम तो सुबह ही होता है।
हम्म, सुबह के झाड़ू लगाई, खत्म।
बोले कहने शाम के टाइम ये पानी पिलाएंगे। तो बाबूजी ने सभी जितने सफाई कर्मी थे उनको कहा सफ़ेद ड्रेस इशू करो और ये शाम के टाइम पानी पिलाएं।
हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म।
तो लाखों सफाई मजदूरों को नौकरी मिली और पानी पिलाने की नौकरी मिली, उससे जो मॉरलिटी का विकास हुआ।
वो नौकरियां मिली, वो नौकरियां मिली। और और एक एक संपन्नता आई है उसमें वो।
नहीं, ये सबसे बड़ी बात है कि वाल्मीकि पानी पिला रहा।
हम्म, हम्म, ये एक सामाजिक रूप से भी एक बड़ी बात है।
हाँ, जो जो हमारा जो सवर्ण माइंड सेट था वो पिएगा कि नहीं पिएगा, लेकिन चूंकि रेलवे में बैठ गया, सरकारी उसमें बैठ गया तो पिया, हाँ, कुछ नहीं बोल।
हम्म। पिएगा कि नहीं पिएगा, उधर बिठा दिया। हाँ, और तुम उसको कुछ बोल नहीं सकते। <laughs> ये ये बड़ी बात है।
तो ये ये समाज सुधार था उनका।
और अभी मैं आपको बस एक अपडेट दे दूं चलते चलते कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने जिन सर्विसेज की कल्याण जी बात कर रहे हैं, वो चाहे वाटरमैन का हो, लाइनमैन का हो, वो धोबी का हो, वो खलासी का हो, वो सफाई कर्मचारी के, वो पोर्टर के हों, वो माली की जॉब्स हों, इस तरह की करीब करीब 10-12 जो जॉब कैटेगरी हैं उसकी सारी नौकरियां रेलवे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ख़त्म कर दी और उनको आउटसोर्स कर दिया है कि वो बाहर ठेके पे मजदूरी करा लेंगे, उनसे वो भर्तियां कर लेंगे, लेकिन पक्की नौकरियां नहीं होंगी। तो हमें इन सब का भी ध्यान रखना होगा कि जब ये सब खत्म हो जाएगा तो आरक्षण लागू होगा कहाँ? जब नौकरियां बचेंगी नहीं तो कौन तो क्रीम खाएगा और कौन मलाई खाएगा, किसके हिस्से मट्ठा आएगा, ये सवाल भी अपने आप में अहम हो जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपसे बात करने के लिए कल्याण जी, आपसे बात करके अच्छा लगा और मुझे उम्मीद है कि हमारे जो दर्शक हैं उनको भी एक राय बनाने में आसानी होगी।
Thank you.
आप इस मसले पर क्या सोचते हैं, हम आप पर अपनी राय कोई थोप नहीं रहे, बस हम डिस्कशन कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि अलग-अलग विचारों को आपके सामने ला सकें ताकि हम एक समझ बना सकें आने वाले दिनों में क्या आंदोलन होगा या आंदोलन नहीं होगा, क्या स्थिति बनती है, क्या राजनीति बनती है, उस पर हमारी कोशिश है कि कुछ राय शुमारी हो सके। बहुत बहुत शुक्रिया साथियों, कमेंट करके ज़रूर लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय भीम।
साथियों, अगर आपको द न्यूज़ बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अम्बेडकरवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस क्यूआर कोड को स्कैन करें और न्यूज़ बीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। क्यूआर कोड के अलावा आप UPI के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी UPI ID newsbeak@yesbank पर भी मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है news beak foundation, account number है 023588700000640। IFSC code है YESB0000235। Bank का नाम Yes Bank है और Branch है Nehru Place दिल्ली। आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें। टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें 8595794224 पर व्हाट्सएप करें।